तो यहूदी धर्ब में सबसे पहले जो तौहीद का एक यह है लाइन है यह है डिटरानमी चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 4 बाइबल का जो बुक है यह बाइबल है इसमें दो नियम होता पुराने नियम को पुष्ट के यह सब पुराना नियम का है और यह नया नियम दोनों यह बारम कि नने चैप्ट का इसमें लिखावाना इसमें लिखावा the Lord is one इसको आप लिख सकते जैसे कि अपना अगर या क्योंकि यह वाला आपको याद रहना होगा कि the Lord our God the Lord is one यह वाला लाइन आपको बताने में काम आएगा क्रिस्टिन को भी बताने हो कि क्रिस्टिन भी लगभग इसको ओल टेस्ट्मेंट को मानता है औस तरह नहीं मानता लेकिन मानता है और अगर कोई यहुदी से आपके मुलकात हो गई जिसको आपको बताना तो आप इससे बता सकते उसको ठीक है और रेफरेंस भी यादर करना 6 6 और 4 10 होता आपका ठीक है तो 6 का 4 हो गया यह हिंदी का है सुन और इसी तरह का और भी लाइन मिलता है बुक अजया थोड़ा सा आगे में बुक है यहां पर एक क्रिस्टिन से हम बात कर रहे थे तो वह क्रिस्टिन हमको बताया कि अगर आपको गौड के बारे में जानना है तो आप बुक अजया पढ़िए बुक अजया यह हिंदी में य कर दो कि मैं ही खोड कोई नहीं है I ever i am the Lord and beside me there is no Saviur Isaiah chapter 43 verse number 11 मैं मैं ही खोदा हूँ और मेरे इलावा कोई भी नहीं है बचाने वाला I am Lord and there is none else, there is no God besides me Isaiah 45 को 5 कि मैं ही खोदा हूँ, मेरे इलावा कोई भी नहीं है मैं ही खोदा हूँ और मेरे इलावा कोई भी खोदा नहीं है There is no God besides me, I am God and there is none else I am God and there is none like me कि मैं खोदा हूं मेरे लाव कोई नहीं और मैं ही खोदा हूं और मेरे जैसा कोई भी नहीं है तो यह चार लाइन आपको और मजीद करता है तोहीत का इनके किताब में जो की ओल्ड टेस्टमेंट है यहूदियत में इजाया बूक अफ एजाया है एक लिख लीजिए हाँ एडलाइन लिख लीजिए या उसको यह कर लेंगे तो यह सब लाइन आपको जैसे याद रखिएगा तो आपको काम आएगा किसी भी क्रिश्टिन के सामने बोलने में बताने में उसको जैसे बूक अफ एजाय को वह भी मानता है ऐसा नहीं कि ओल्ड को भी मानता है लेकिन वही ज्यादा न्यू टेश्मेंट को मानता है अपना हमारे चैनल आयर पीसी इंदिया को सब्सक्राइब करें और बेल बटन पे क्लिक करें ताके हमारा सारा वीडियो आप तक जरूर पहुंचें